उत्तर प्रदेश कांग्रेस के एक नेता ने दावा किया कि राहुल गांधी आगामी लोकसभा चुनाव अमेठी से ही लड़ेंगे, जिस निर्वाचन क्षेत्र का उन्होंने पहले 2002 से कई बार प्रतिनिधित्व किया। अमेठी जिला कांग्रेस अध्यक्ष प्रदीप सिंघल ने दावा किया कि पार्टी नेता राहुल गांधी 2024 का लोकसभा चुनाव अमेठी से लड़ेंगे। नई दिल्ली में हुई एक अहम बैठक के बाद लौटे सिंघल ने बुधवार को बताया कि राहुल गांधी ही अमेठी से कांग्रेस उम्मीदवार होंगे, जिसकी घोषणा जल्द हो जाएगी। सिंघल ने बताया कि चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी हैं, कार्यकर्ता अपनी अपनी जिम्मेदारी निभाने की तैयारी कर रहे हैं। बता दें कि राहुल गांधी 2002 से 2019 तक अमेठी से सांसद रहे। वे 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी नेता स्मृति ईरानी चुनाव हार गए थे। राहुल गांधी इस समय केरल के वायनाड से सांसद है। कहा यही जा रहा है कि अमेठी और वायनाड दोनों ही सीट से वे लड़ सकते हैं। अगर राहुल गांधी को एक बार फिर केंद्रीय मंत्री और बीजेपी सांसद स्मृति ईरानी के खिलाफ अमेठी से मैदान में उतारा जाता है तो जिले में एक और दिलचस्प मुकाबला देखने को मिल सकता। साल 2019 के आम चुनाव में स्मृति ईरानी ने राहुल को उनके गढ़ में पचपन हजार एक सौ बीस वोटों से हराया था। हालांकि राहुल गांधी ने चुनाव में वायनाड निर्वाचन क्षेत्र जीतकर लोकसभा में प्रवेश किया। ईरानी 2014 के चुनाव में राहुल से हार गई थी। हालांकि उन्होंने अगले पाँच वर्षों में जमीन पर अपनी लोकप्रियता हासिल की और अपनी ऐतिहासिक जीत से कांग्रेस को झटका दिया। इस साल अप्रैल मई में आम चुनाव 2024 होने हैं। अमेठी लंबे समय तक गांधी परिवार का गढ़ रहा। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी 2004 से इस सीट से सांसद थे, लेकिन 2019 में कांग्रेस को बुरी तरह हार का सामना करना पड़ा था। आपको बता दें कि यही नहीं, रायबरेली सीट से प्रियंका गांधी के चुनाव लड़ने को लेकर भी काफ़ी चर्चाएं हैं कि प्रियंका गांधी चुनावी मैदान में उतर सकती हैं। अब अमेठी सीट की अगर टोटल मतदाताओं की बात करें तो 17 लाख यहाँ पर करीब वोटर्स हैं, 17 लाख करीब वोटर्स। और इसमें से पिछली बार अगर देखा जाए तो करीब 10-11 लाख वोटर्स ने भागीदारी ली थी। और सपा बसपा इस सीट पर अपना कैंडिडेट नहीं उतारती है। अगर राहुल गांधी एक बार फिर से चुनावी मैदान में रहेंगे, स्मृति ईरानी ने उन्हें कई बार खुली चुनौती दी थी। देखते हैं फिर माहौल क्या बनता है। स्मृति ईरानी क्या यहाँ पर माहौल बदल पाएंगी, क्या इतिहास बदला जाएगा या इतिहास लिखा जाएगा। बने रहे चैनल के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।